हेलो फ्रेंड्स, आज मैंने देखिए हार्वेस्ट की है अपने गार्डन से हल्दी, और एक हल्दी से कितनी सारी हल्दी बन के तैयार हो चुकी हैं, ये आप देखिए। बहुत ही ईजीली आप इन्हें ग्रो कर सकते हैं। इन्हें ग्रो करने का परफेक्ट टाइम होता है। आप मार्च से भी लगा सकते हैं, मार्च से लेके मई तक आप हल्दी को लगा सकते हैं। कच्ची जो हल्दी होती है वो ईज़िली मार्केट में इस समय अवेलेबल होती है। विंटर में ही आपको कच्ची हल्दी बहुत ही ईज़िली सब्ज़ी वाले की दुकान पे भी मिल जाएगी। और एक बार बस इतने छोटे से टुकड़े को अगर आप ज़मीन में दबा दें, आप गमले में ग्रो कर सकते हैं, ग्रो बैग में ग्रो ग्रो कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि हल्दी पता है आप अगर सूरज नहीं मतलब सनलाइट नहीं आता है तब भी ग्रो कर सकते हैं। ब्राइट लाइट में आप ग्रो कर सकते हैं हल्दी के पौधे। मोस्टली हम लोगों के यहाँ तो आ, आम का जो पेड़ था उसके नीचे लगा देते थे कि मतलब छाया आती है, डबल सनलाइट उन्हें मिल रही है, डायरेक्ट ब्राइट लाइट मिल रही है, हल्दी ईज़िली ग्रो हो जाती है बहुत ही। और आप देखिए जब मैं ये पौधा मैंने लगाया था, आप इसे एज ए फॉलिएज प्लांट भी रख सकते हैं। आपने अगर इसे मार्च में या अप्रैल में लगा दिया तो अप्रैल से लेके दिसंबर तक एज ए फॉलिएज प्लांट खूब ही ब्यूटीफुल्स होती हैं इनके लीव्स। और उसके बाद ये इस समय दिसंबर लास्ट से इसका पौधा धीरे धीरे सूखना शुरू करता है। और जब पूरी तरह से सूख जाए इसका मतलब आपकी हल्दी नीचे तैयार हो चुकी है हार्वेस्ट करने के लिए, क्योंकि अब ये मेरा पौधा सूख चुका था तो आज मैं कर रही हूँ हार्वेस्ट। और ये देखिए आपको दिखाई दे रहा है मिट्टी के अंदर जैसे ही मैं खोद रही हूँ नीचे ये हल्दी दिखाई दे रही है। बस एक हल्दी आप एक बार ग्रो कीजिए और उससे आपको कम से कम बीस गुना तो मिल जाएगा। फिर उसमें से एक छोटी सी हल्दी रख दीजिए। फिर आप मार्च से लेके आप जून तक लगा सकते हैं। जून में भी अगर आपको कच्ची हल्दी कहीं से मिले आप लेके लगा दीजिए, एकदम वेल ड्रेन सॉइल में लगा दीजिए। ऐसी जगह जहाँ ब्राइट लाइट मिले या सनलाइट सुबह या शाम की दो घंटे की तीन घंटे की मिल गई बहुत ही अच्छा होगा। तब क्या होता है ग्रोथ और अच्छी होगी, तब को और अच्छी हल्दी प्राप्त होगी। लेकिन ये आ, सेमी शेड में भी अच्छे से ग्रो हो जाती हैं हल्दी। तो अब ये देखिए ये पूरा एक आ, जो पूरा रूट बॉल है ना, तो मैं खुदाई करके इस तरह से कोशिश कर रही हूँ पूरा इंटैक्ट बाहर आए। तो बस जैसे ही आपका पौधा सूख जाए इस समय आप अपने हल्दी की इस तरह से निकाल लीजिए। देखिए ये पूरा इंटैक्ट रूट बॉल है, इसके इधर उधर छोटे मोटे एक और भी हल्दी जो है वो भी मैंने निकाल ली है। तो आप इसी तरह से, और बिल्कुल कुछ हल्दी को इतनी ज़्यादा फर्टिलाइज़र की भी ज़रूरत नहीं होती है। आप एक बार ला के इसे एक वेल ड्रेन्ड सॉइल में लगा दीजिए और फिर देखिएगा पूरे पूरे साल एज ए फॉलिएज प्लांट का भी इसको एज ए लगा के रखिए। और फिर जब इसका टाइम आता है जनवरी में इसे हार्वेस्ट कर लीजिए। तो होता है ना आम के आम गुठलियों के दाम। और फिर उसी जो आपने हार्वेस्ट की है उसी में से ही एक दो हल्दी उठा के रख दीजिए और फिर से उन्हें लगाइए और नेक्स्ट ईयर फिर से हार्वेस्ट कीजिए। और ये जो सूखी पत्तियाँ आप देख रहे हैं ये जाएंगी मेरी कंपोस्ट पिट में और मेरी कंपोस्ट जो बन के तैयार होगी वो भी एंटीबैक्टीरियल एंटी फंगल बनेगी। तो प्रकृति तो हमें जो भी देती है ना वो वेस्ट कभी नहीं होता है, वो हर चीज़ सोना है, चाहे सूखा हो या इस तरह से। ये जो मैंने आज ये सोना आज हर मतलब खुदाई करके या बोलते हैं ना खजाना मैंने निकाला है, ये देखिए कितनी सारी है, लगभग डेढ़ किलो तो ये होगी। काफ़ी सारी हल्दी आज मुझे मिली है। और अभी तो मैं इसे ऐसे ही छोड़ दूँगी जिससे सुबह तक इसकी मिट्टी जो भी गीली मिट्टी है वो सूख जाएगी, उसके बाद ये झड़ जाएगी खुद अपना। और कोई कच्चा खाता है या फिर पाउडर बना के सुखा के पाउडर यूज़ करना चाहें वो फिर आपके ऊपर है। कच्ची हल्दी भी बहुत लाभकारी है।